Good morning children, I am Lakshmi. Today's our subject is English. Day is Saturday and day is 09-05-2020. Saturday means Sunny Gaurd होता है. Number one question है, identify letters. आप लोगों को अप्छरों को पहचानना है. जो A से Z तक इतने भी letters सम्भूग लिखते हों, इसको आप लोगों को पहचानना है. कि हाँ ये कौन सा letter है? फिर्स देखिए letter कौन सा letter है? ये भी इस letter इस इस? J. कौन सा letter है ये हम J करते हैं? ये पारते हैं हम लो. T. विए लोगों को बारते हैं लोगों को बारते हैं है. इस तरह से आप लोगों को letters को पहचानना है इसलिए आप लोगों को A से जट तक पढ़ना बहुत ज़रूरी है जिन पच्छों को पढ़ना और लिखना दोनों आएगा वहीं letters को पहचान भी सकेंगे जिन्हें नहीं आपाएगा उनके लिए फिर प्रॉब्लम हुझा है रहा है आप लोग A से जट तक letters करें नमबर टू question है learn fruits name fruits name means होता है फलो के नाम फलो के नाम आप लोगों को याद करने हैं तो फलो के नाम में हम लोगोंने नमबर वन नाम मैंने लिखा है apple A, W, P, Ali, Apple apple means safe नमबर टू है B, A, N, A, N, A, banana banana means kela नमबर ट्री है N, A, N, G, O, mango mango means a नमबर फोर नमबर फोर है G, R, A, P, E, S, graphs graphs means अंगूर फाइद है O, R, A, N, G, E, orange orange means अंत्रा तो आप लोगों को इतने बहुत याद करने हैं children okay, goodbye